देश की हर शहर की पलपल की खबर सिर्फ वीडियो न्यूज 24 पर खबर जो नजरिया पदल दे इतिहास में 4 अप्रैल का दिन बहुत ही महतपूर था आज के दिन कई ऐसी महतपूर घटनाई घटी जिनके बारे में लोगों को कम ही मालूम है या फिर उन्हें बिलकुल पता ही नहीं है आज के एपिसोड में हम आपको बताएंगे या आज 4 अप्रैल के दिन इतिहास में कौन कौन सी महतपूर घटनाई घटी थी अमेरिका में नागरिक अधिकारों के लिए लड़ने वाले अंदोलनकारी मार्टिन लोथर किंग जूनियर की आज ही के दिन 1968 में गोले मार कर हत्या कर दी गई थी मार्टिन लोथर किंग को कई लोग अमेरिका का गांधी भी कहते थे उन्होंने अफ्रीकी अमेरिकी नागरिकों के अधिकारों के लिए एहम भूमिकानी भाई सन 1964 में उन्हें उनके प्रयासों के लिए नोबेल पुरसकार से ये सम्मानित किया गया 1955 में अल्बामा में शुयत यात्रियों के लिए अपनी सीट ना छोड़ने के लिए रोजा पारकस ने गिरफतारी दी इसके साथ ही किंग उनके समर्थन में उतर आये और प्रसिद बस आंदोलन चलाया या अंदोलन 383 दिनों तक चला और आखिरकार संघर्ष रंग लाया और 1956 में अमेरिकी सुप्रीम कोट ने आदेश दिया कि एफ्रो अमेरिकी अश्वयत नागरिक नगर निगम के किसी भी बस में कहीं भी बैट सकती है किंग महात्मा गांधी और उनके सिधानतों से बहुत प्रेरि थे 1669 में किंग ने भारत यात्रा की जिसे उन्होंने तीर्थ यात्रा जैसा बताया उन्होंने कई बार कहा कि महत्मा गांधी के अहिंसा के सिधान को वो आखोल देने वाला मानते हैं चार अप्रैल 1668 को जब किंग अमेरिका के मेफसिस शहर में सफाय कर्मचारियों की खराब परिस्थितियों के विरोध में प्रदर्शन कर रहे थे तब ही उनकी गोली मार कर हत्या कर दी गई उन पर गोली चलाने वाले जेम्स अर्ल रे को 99 साल की सजा सुनाई गई और सन 1998 में जेल में ही रे की मौत हो गई आज का दिन 4 अप्रैल युध की दो बड़ी घटनाओं के साथ जुड़ा है साल सन 1858 में 4 अप्रैल के ही दिन अंग्रेजी सेना के खिलाव संघर्श के बाद जहांसी की रानी लच्मिबाई को जहांसी को छोड़ना पड़ा था अंग्रेजों के दात खटे करने वाली लच्मिबाई जहांसी से निकल कर कालपी पहुँची और फिर वहां से ग्वालियर के लिए रवाना हो गई थी वहीं 4 अप्रैल के ही दिन सन 1944 में दबैटल अफ कोहिमा शुरू हुआ था जिसनी एशिया की तरफ बढ़ते जापान की कदमों को रोग दिया था इन दोनों ही घटनाओं का इतिहास में बेहद ही महत्वपून स्थान है उमीद करते हैं कि आज के एपिसोड में हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी देश की हर शहर की पलपल की खबर सिर्फ वीडियो न्यूस 24 पर खबर जो नजरिया पदल दी